नमस्कार friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू बैंगन की सब्ज़ी और मेथी के पराठे, जो कि लंच या ब्रेकफास्ट में एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है दोनों का। तो आइए बनाते हैं हम सबसे पहले आलू बैंगन की सब्ज़ी। तो बैंगन ये मेरे गार्डन के ही हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है अपने घर में अपने हाथों से ऑर्गेनिक सब्ज़ी हम लगाते हैं और फिर उसे बनाते हैं। तो और इनके साथ लिया है मैंने एक आलू और साथ में मिर्च, टमाटर, प्याज और लहसुन अदरक भी साथ में लिया है। आलू को लंबा लंबा काट लिया और बैंगन को भी इस तरह से पानी में ही काटा है लंबा लंबा। तो दोनों का शेप जब सब्जी में एक जैसा होता है तो अच्छा लगता है। और लहसुन और अदरक का मैंने पेस्ट बना लिया है कूट के। अब मैंने कढ़ाई में एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है और लोहे की कढ़ाई में और सरसों के तेल में आलू बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। और उसमें डाला है मैंने एक जीरा और साथ में फिर डाल दिया है प्याज बारीक कटा हुआ, उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी ऐड कर दिया। इसे आधा ही यूज़ किया है, आधा बाद में यूज़ करेंगे। अब सबको अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। फिर साथ में कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दी है इसमें। और जब सारे गोल्डन ब्राउन हो गए तो मैंने इसमें डाले हैं आलू। आलू को दो तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे इधर उधर घुमा के और फिर उसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, हल्दी, नमक, मिर्ची, धनिया। ये सब्जी के क्वांटिटी और टेस्ट के अनुसार आप डालें। सबको एक मिनट तक इधर फ्राई करके मैं इसमें बैंगन भी डाल दूँगी अभी कटे हुए। तो इसमें बैंगन मैंने डाल दिए हैं। आलू बैंगन की सब्ज़ी तो हम अक्सर बनाते ही रहते हैं, उसमें कुछ खास नहीं आप बोलेंगे तो, लेकिन इसमें जो ये ट्विस्ट है ये ये है टेस्ट बदलने का कि इसमें जो ये लहसुन और अदरक का पेस्ट है वो मैंने अभी आधा पहले डाला था, आधा इस टाइम डाला है, तो इससे सब्ज़ी का टेस्ट ही बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा और सब्ज़ी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। अब सबको मिक्स करके मैंने इसमें आधा कप पानी डाला है। फिर डाल दिए हैं मैंने कटे हुए टमाटर और ढक्कन लगा दिया है इसमें पकने के लिए। पाँच छः मिनट बाद देख ढक्कन हटाकर आलू को मैंने देखा पक गया है आलू, तो उसमें अब डाल दिया है हरा धनिया सब्जी में और सब्जी बहुत ही अच्छी रेडी हो गई है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। आप भी आलू बैंगन की सब्जी अब इसी तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। और सब्जी को बनने के बाद तुरंत लोहे की कढ़ाई से दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें। अब बना लेते हैं हम मेथी के पराठे। तो मेथी इन दिनों भी आ रही है अच्छी हरी, और मैं बनाऊंगी अभी मेथी के पराठे। आलू बैंगन की सब्ज़ी के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो मैंने बारीक मेथी काट ली है धो के, और आटे के लिए मैंने दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है, उसके साथ ही आधा कटोरी यानी कि एक बड़ी चम्मच बेसन का लिया है। पहले दोनों को अच्छे से मिला लेंगे, उसके बाद मैंने कटी हुई मेथी उसमें डाल दी और कुछ नॉर्मल से मसाले उसमें डाल देंगे, जीरा, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं डाल दूँगी इसमें दो तीन चम्मच दही के। दही से पराठे में सॉफ्टनेस रहेगी।
अब इसको बिना पानी डाले ही हम लोग अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी की जब रिक्वायर, जब ज़रूरत होगी तभी इसमें पानी डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसको अच्छे से नीड कर लेंगे, गूंद लेंगे आटे को। बिल्कुल थोड़ा सा पानी लेके लास्ट में मैंने आटे को अच्छे से गूंद लिया है और फिर लास्ट में उसमें एक चम्मच तेल डाला और तेल को भी उसमें लगा के सॉफ्ट कर लिया आटे को और थोड़ी देर के लिए ढक के रख दिया है। आटे को गूंदने दस मिनट हो गए, अब हम बना लेंगे इसके पराठे। तो कुकिंग ऑयल के ऑयल के साथ मैं इसके पराठे बना रही हूँ। मैंने ली है एक लोई और इस तरह से बेल लेंगे हम। आधा साइज़ रोटी की जितना बेल के और उसको एक चाकू से बीच में से कट कर लेंगे और फिर चारों लेयर को फोल्ड कर देंगे एक के ऊपर एक। तो पराठा जो है बहुत ही परतदार अच्छा बनेगा। और ऑयल लगा के दोनों तरफ़ से पराठे को सेक लेंगे। आप चाहे तो इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा पराठा सिका है। दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। दूसरा पराठा भी मैं बना रही हूँ तो उसमें उसमें भी इसी तरह से चार फोल्ड बीच में से कट करके चाकू से और चार फोल्ड करके मैं पराठे को बेल लूँगी। तो फ्रेंड्स, आलू बैंगन की सब्ज़ी और मेथी के पराठे की Recipe आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को Subscribe कर लें और Like और Share करें वीडियो को। और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लेयर वाला पराठा बन गया है और इसको मैंने आलू बैंगन की सब्ज़ी के साथ और साथ में दही में गुड़ डाल के थाली में सर्व किया है। फ्रेंड्स, आप भी Recipe ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को Like, Share और Subscribe कर लें। Thank you.